कुछ ना कुछ जरूर आएगा और क्लास को पूरा एंड तक देखना है। पहले सवाल का जवाब दीजिए जो सबसे ऊपर है, नंबर एक बताइए, इसमें से रैखिक समीकरण कौन सा है? एक चर राशि में समीकरण बताइए पहले, रैखिक नहीं। चलिए बहुत अच्छा, वेरी गुड बच्चे। चलो भाई कमेंट्स में सबका देखूंगा, लेकिन लास्ट में, एट द एंड। सबसे पहला जवाब गीता वर्मा का आया है, वेरी गुड, ठीक है, बहुत अच्छा। निम्नलिखित में से एक चर राशि में समीकरण वो है जिसमें सिर्फ एक चर हो, यानी चाहे यक्स हो वाई हो या सिर्फ यक्स वाई हो। देख रहे हो ये मच्छर इतना अति करता है ना, जहां बैठ जाता है वहां टच हो जाता है और फिर खराब हो जाता है। सिर्फ एक चर है किसी में, सी वाले में, ओनली वन वेरिएबल। इक्वेशन बोलते हैं इंग्लिश में, ये परिभाषा है। देखिए अभी जो मच्छर वाली कहानी बताया ना, बहुत एक दिन मैं परेशान था, मैं समझ नहीं पा रहा था मच्छर की वजह से हो रहा है। ये यहाँ बैठ गया तो ये ओपन हो गया, वहां बैठ गया कैंसिल हो गया, वहां बैठ गया डिलीट हो गया। इतना सेंसिटिव है ये, इसमें टच भी ना करो फिर भी चलता है। देखो ये तो एक या एक से अधिक चर वाले दो बीजीय व्यंजक के मध्य अगर एक समता यानी बराबर का चिन्ह लग जाए तब वो क्या कहलाता है? समीकरण कहलाता है। ये इक्वेशन की परिभाषा है जैसा यहाँ पर लिखा है, ठीक है। ये क्या है? इक्वेशन है यानी समीकरण है। हमारा आज फोकस है रैखिक समीकरण पर। रैखिक समीकरण, इनको देखिए प्यार से, मैं हट जाता हूं सामने, देखिए। आइए, यदि किसी समीकरण यानी इक्वेशन के चरों यानी वेरिएबल्स में अधिकतम घात एक हो तो वो रैखिक समीकरण कहलाता है। अधिकतम घात एक हो मतलब मैक्सिमम पावर वन होनी चाहिए। दिए गए क्वेश्चन में सब में देखिए, इसमें चर चाहे एक हो एक से अधिक हो, सबकी घात एक एक है। क्या है? सबकी पावर वन वन है। ये सभी क्या है? रैखिक समीकरण है। बताइए, जवाब दीजिए सेकंड क्वेश्चन में। बताओ भाई प्यारे बच्चों, चलो बहुत अच्छा। लीनियर इक्वेशन इंग्लिश में बोलते हैं, इसमें लीनियर इक्वेशन कौन है? वेरी गुड, ऐसे ही तो है, कुछ और है। बी वाला सही है, इसमें घातें एक एक हैं, बाकी सब में देखो ये घात एक से अधिक है, इसमें भी घात एक से अधिक है। पूरे समीकरण में कहीं भी अगर एक से अधिक घात है तो वो लीनियर इक्वेशन नहीं है। सिया विश्वकर्मा, भीकम सिंह, अमन, गीता वर्मा, ये बातचीत वाले को ब्लॉक करिए, परमानेंट ब्लॉक करिए, इनको भगाइए यहाँ से, नालायक आ जाते हैं इसे डिस्टर्ब करने।
निम्न में समीकरण नहीं है, बताइए इसमें कौन है ऐसा जो इक्वेशन नहीं है? बहुत अच्छा, वेरी गुड। देखिए कह रहा था कि दो या दो से अधिक व्यंजक, जैसे एक व्यंजक ये हो गया, एक व्यंजक मान लो कि ये हो गया, इनके बीच में अगर समता का चिन्ह है, बराबर का चिन्ह है, ऐसे भी कर सकते हो, तो ये क्या इक्वेशन है, ये समीकरण है। हम्म, लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ एफ ए कहीं लिख दिया तो ये समीकरण नहीं है, ये ओनली बीजीय व्यंजक है। बता भैया तीन में सी कौन सा है? बी वाला ना, ठीक है। तीन में कौन सा सही है? बी वाला। इसमें से आपकी परीक्षा में एक आध न एक आध क्वेश्चन जरूर आएगा, ये याद रखना, पक्का आएगा, गारंटी है, कुछ ना कुछ जरूर आएगा। ए भाई मोए मोए चुपचाप पढ़ाई कर लो, मारे जाओगे बहुत। रैखिक समीकरण नहीं है, बताइए इसमें कौन लीनियर इक्वेशन नहीं है। रैखिक समीकरण का मतलब जान रहे हो? ऐसा इक्वेशन जिसमें एक या एक से अधिक चर हो, लेकिन उसकी जो पावर है, मैक्सिमम पावर, वो एक से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। जैसे देखो यहाँ पे अधिकतम घात क्या होती है, जैसे समीकरण की घात कैसे जानते हैं क्या है पता है? देखो यहाँ पे क्या आप बता सकते हैं इस समीकरण की घात कितनी है? बताइए समीकरण की घात क्या है बताओ, अलग अलग घातें लगी हैं, बता भैया। हम्म, रुखसार, पूजा, गीता, समीकरण की घात जो है इसमें लगी हुई मैक्सिमम पावर है वही मानी जाती है। अधिकतम क्या है इसका? पांच है, इसका दो है, इसका एक है। सबसे बड़ा कौन है? पांच है ना, तो समीकरण की घात पांच मानी जाएगी। क्या होगी? पांच। हम्म, तो वैसे क्या है कि ऐसा इक्वेशन जिसकी घात वन हो, मतलब वन से अधिक ना हो किसी प्रकार से, वो होता है रैखिक समीकरण। इसमें भी देखिए गुणा भी कर लेंगे फिर भी घात एक ही रहेगी, तो ये पहला होगा नहीं। इसका गुणा कर लेंगे तब भी घात नहीं बढ़ेगी क्योंकि अलग अलग वेरिएबल हैं, ये भी नहीं होगा। बच्चा इसमें गुणा करोगे तो ये हो जाएगा यक्स का स्क्वायर, ये पांच यक्स धन नौ, यही है सही आंसर। बताइए इसमें रैखिक समीकरण, रैखिक समीकरण में चर कितने हो सकते हैं?
बहुत अच्छा, वेरी गुड। अगर कोई लीनियर इक्वेशन है तो उसमें हमें सिर्फ घात देखना है। क्या देखना है? घात। सबसे बड़ी घात जो है वो एक होनी चाहिए बस। सबसे बड़ी घात कितनी होनी चाहिए? एक। एक से अधिक नहीं होना चाहिए। वेरिएबल्स का मतलब नहीं होता, वेरिएबल्स कितने भी हो सकते हैं, एक दो चार छः आठ जो भी, बट इक्वेशन में कोई दो हज़ार वेरिएबल तो होंगे नहीं। तो कहने का मतलब इसमें अगर ऑप्शन है तो आप इसमें अनंत भी कर सकते हो कि एक रैखिक समीकरण में कितने भी चर हो सकते हैं, लेकिन अधिकतम घात एक से अधिक नहीं होना चाहिए बस। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे क्वेश्चन थे जो इससे संबंधित थे और ये परीक्षा के लिए अति इंपॉर्टेंट यानी बहुत ही इंपॉर्टेंट।